Shipra नदी में डुबोकर एक महिला को मार देने वाला वीडियो धड़ल्ले से सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। दरअसल indore से सटे बरोठा थाना क्षेत्र में से एक दिल दहलाने वाली घटना सामने आई है, जहां पर यह व्यक्ति एक महिला को शिप्रा नदी में डुबाकर मौत के घाट उतारता हुआ दिखाई दे रहा है। देखिए इस खास रिपोर्ट में।
दरअसल यह वीडियो indore से सटे बरोठा थाना क्षेत्र के बांगरंदी में शिप्रा नदी का है। वैसे तो शास्त्र में शिप्रा को जीवनदायिनी और मोक्षदायिनी नदी कहा गया है, लेकिन इन तस्वीरों में आप साफ देख सकते हैं कैसे ये दरिंदा बेखौफ होकर एक महिला को मौत के घाट उतार रहा है। एक बार नहीं बल्कि बार बार महिला को डुबा रहा है जब तक उसकी सांसें थम न जाए। इस खौफनाक मंजर को देखने वालों के रोंगटे खड़े हो गए, लेकिन ये दरिंदा जब तक नहीं रुका तब तक कि उसे मौत के घाट न उतार दिया। तमाशा बिनों के बार बार रोकने की कोशिश के बावजूद ये नहीं रुका और आखिरकार महिला को मौत के घाट उतार दिया है। लेकिन मौत का ये लाइव मंजर कैमरे में कैद हो गया है।
अरे ओए काय को मार रहा रे? गला घोट के तेने मार दी उसको जान से, मार दी उनने। अरे काय को मार रहा रे? फोन लगा पुलिस। हाँ मार तो था, पत्ती मार रहा था। बाहर निकाल रहे ओए। वो गई आपने उतरी तो।
वहीं वारदात के चंद घंटों में पुलिस को महिला की लाश मिली। पुलिस ने सबूतों के आधार पर आरोपी को अपनी गिरफ्त में ले लिया। आरोपी के नाम सुरेश पिता बाबूलाल है, जो गांव भोंडवास का रहने वाला है।
ये दिनांक उन्नीस तारीख की घटना है। शिप्रा नदी जो गांगरदी और भोंडवास गांव के बीच में बहती है, वहाँ पर एक लाश मिलती एक लाश मिली थी पप्पी बाई की, तो भोंडवास गांव की रहने वाली थी। लाश मिली थी। <clears throat> लाश मिलने के बाद थाने पे मर्ग कायम हुआ था। मर्ग की जांच करने पे मालूम पड़ा कि भोंडवास के ही एक रहने वाला सुरेश सुरेश पिता बाबूलाल, जो बलाई समाज का था, उसका उसका कुछ संबंध था और उसको आखिरी बार वहीं देखा गया था जो शिप्रा नदी के किनारे पे। तो और धीरे धीरे उस पर मुखबिर सूचना मिलती गई तो आ, <clears throat> मालूम पड़ा कि इसके कुछ उससे आपस में संबंध भी थे और उसने कुछ शराब पिला के वहाँ नदी के पास ले गया वहाँ पर उसको, और वहाँ पर उसको डुबा के मार दिया। इसमें जब्त कर लिया गया है, उसमें भी कार्रवाई की जा रही है। आरोपी राउंड अप कर लिया गया है।
दरअसल पूछताछ में खुलासा हुआ है कि मृतका महिला पप्पी बाई और आरोपी सुरेश पिता बाबूलाल के आपस में संबंध थे। घटना वाले दिन उन्नीस अप्रैल को आरोपी सुरेश पप्पी बाई को शराब पिलाकर शिप्रा नदी में नहाने ले गया, जहां उसने पप्पी बाई को मौत के घाट उतार दिया। Bureau report, M P news, Indore.